सभी को ट्रिक सेंटर की ओर से नमस्कार। आज हम चल रहे हैं मिश्र धातु एवं उसके घटक, यानी कौन कौन से मिश्र धातु और उसका कौन कौन सा घटक है। इसमें अक्सर स्टूडेंट परेशान रहता है और अक्सर उल्टा पुल्टा होता है और एग्ज़ाम में निश्चित तौर पर पूछा जाता है कि मिश्र धातु एवं उसके घटक, जैसे पीतल में कौन कौन से मिश्र धातु, स्टेनलेस स्टील में कौन से कौन से धातु है, डच धातु क्या है, बेल धातु क्या है, गन मेटल क्या है, जर्मन सिल्वर क्या है, यानी टोटल को आपको याद करवाना है। आप कभी नहीं भूलेंगे, इसके गारंटी हम देते हैं। आप ध्यान से देखते जाएंगे और एग्ज़ाम में कोई भी एग्ज़ाम हो, कोई भी एग्ज़ाम हो, किसी भी लेवल का एग्ज़ाम हो, सभी में ये पूछता है। और अक्सर ये करके जितने साइंस, ये साइंस टॉपिक है, साइंस पर आधारित सवाल जैसे paramedical, polytechnic, ITI, Bihar police और फिर रेलवे, एसएससी, बैंक, सारे में पूछता है। इसलिए ध्यान से इसको देखते जाएंगे, आपको आज याद हो जाएगा, एक दो बार रिपीट कर लेंगे तो फिर दिक्कत आपको नहीं होगी। तो चलते हैं, पहला है पीतल। पीतल बोला जा रहा है कि पीतल किसका किसका मिश्र धातु है, यानी पीतल जो होता है, पीतल जो गांव देहात में बोलता है पित्तल, वह पीतल किसका किसका मिश्र धातु है, इसको आपको याद रखना है। तो पीतल में देखते हैं कि तांबा तथा जस्ता है। तो पीतल में क्या है आपका, तांबा और जस्ता। इसको याद रखने के लिए देखते हैं तांबा और जस्ता को हम कैसे याद रखेंगे। देखिए एक चीज इसमें आपको करना क्या है कि तांबा, तांबा से आपको पता चल रहा है सांभा, जैसे तांबा से क्या पता चल रहा है सांभा। तो सांभा क्या है इसको भी जान लीजिए। सांभा एक फिल्म में रोल किया हुआ है जिसका नाम है शोले, शोले में रोल किया हुआ है और इसी पर हम आधारित सवाल को हम बनाते हैं और याद करेंगे। एक चीज सिर्फ तांबा को सांभा और कुछ नहीं करना है, ध्यान से देखते रहेंगे। और जस्ता को सस्ता, जस्ता को क्या करेंगे सस्ता, तांबा को सांभा और जस्ता को सस्ता। जस्ता को क्या रखेंगे सस्ता और तांबा को सांभा। और टीन को तीन, टीन को क्या याद रखेंगे तीन, टीन को क्या याद रखेंगे तीन। जैसे टीन बोलेगा तो तीन उच्चारण हो रहा है, तांबा बोलेगा तो सांबा उच्चारण हो रहा है, जस्ता बोलेगा तो सस्ता उच्चारण हो रहा है। तो आपको पीतल, तो पीतल देखिए पीतल में क्या है तांबा और जस्ता है, इसको कैसे याद रखेंगे पीतल, जैसे पीतल है तो इसका उच्चारण हो रहा है पी, पी मतलब पी, पी लो, तल, तल मतलब तरल, बोलता है कि पानी पी लो, तो पानी पी लो, तरल पी लो। तो इसको करने के लिए आपको क्या करना है कि पीतल में पी तरल, तो इसका मतलब है कि बोला जा रहा है कि पी तरल, सांभा को बोला जा रहा है कि पी तरल यानी कि पानी पी, पानी पीने के लिए बोल रहा है। कैसे पिएगा ये? क्योंकि सांभा जो रहता है जंगल में रहता है, तो वहाँ क्या मिलेगा? पानी पिया, पानी रहेगा। तो बोलता है पी तरल, तो पी तरल किससे बनेगा? तो सांभा को बोल रहा है पानी पी, पानी पीने के लिए बोला। तांबा मतलब क्या? सांभा, सांभा हो गया। और पानी पीने के लिए बोल रहा है, क्यों पानी पीने के लिए बोल रहा है? क्योंकि ये सस्ता है, पानी फ्री में आता है, पानी में पैसा नहीं लगता है, इसलिए बोल रहा है कि पी तरल, यानी कि सिर्फ तरल पियो, पानी पियो। सांभा सिर्फ पानी पियो, सांभा को बोला सिर्फ पानी पियो और कुछ नहीं पियो, क्योंकि तुम गुंडे किस्म के आदमी हो, इसलिए सिर्फ तुम पानी पी के रहो और कुछ करना नहीं, पी तरल। तो आप याद रख सकते हैं कि पी तरल किस, कौन पिएगा? सांभा पिएगा। और क्या पिएगा? पानी पिएगा। क्यों पिएगा? सस्ता है, तो पी तरल सस्ता होगी, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, कासा। तो कासा को कैसे आप याद रखेंगे? कासा है तांबा और टीन, तांबा और टीन से बना हुआ है कासा। इसको याद रखने के लिए कासा, कोई बोलता है कि कसा हुआ है, कसा हुआ मतलब क्या? तीनों तरफ से मेरा कसा हुआ है। जैसे सांभा का ये जगह है रहने का, तो जगह रहने का है तो तीनों तरफ से कसा हुआ है, चौकीदार लगा हुआ है और एक जगह से निकलने का रास्ता है। तो कासा बना हुआ है। सांभा बोलता है, सांभा बोलता है कि हमको कोई नहीं मोड़, मार सकता है, क्योंकि मेरा तीनों तरफ से तीन, तीनों मतलब तीन, तीनों तरफ से मेरा सैनिक लगा हुआ है, कसा हुआ है, तीनों तरफ से सैनिक कसा हुआ है, इसलिए हमको कोई नहीं मार सकता है। तो एक तरफ जाने का रास्ता होगा उसका और तीनों तरफ से कसा हुआ होगा, इसका मतलब कासा हो गया। तो कासा बोलता है कि हमको कोई नहीं, सांबा बोलता है हमको कोई नहीं मार सकता, सांबा मतलब तांबा, तांबा हो गया, क्यों नहीं मार सकता? तीनों तरफ से कसा हुआ है, तीनों तरफ से कसा हुआ है मेरा एरिया, तो हो गया कासा। क्या हो गया? तो तांबा और टीन, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए कासा, तांबा और टीन, एक चीज और देखिए कि इसको हम डच धातु भी बोलते हैं। डच धातु देख लीजिए एक बार कि डच धातु तांबा और टीन से बना हुआ है। जैसे कासा बोलेगा या डच, डच धातु, यहाँ पर ऊपर पर दिया जाए डच धातु तांबा और जस्ता बना हुआ है, एक पीतल है ऊपर, कासा नहीं पीतल, तो पीतल तांबा और जस्ता से बना हुआ है। तो यहाँ पर पीतल, तांबा और जस्ता और डच धातु तांबा और जस्ता, तो दोनों एक ही चीज है। पीतल बोले या डच धातु, डच मतलब टच, पीतल को टच नहीं कर सकता है, तो टच नहीं कर सकता है पीतल को, डच धातु हो गया। डच धातु तांबा और जस्ता से बना हुआ है, डच, टच करना है डच। तो आप याद रख सकते हैं पीतल बोले या डच धातु बोले, आपका दोनों एक ही चीज़ है, तांबा और जस्ता। डच धातु क्या हो गया, ऐसे भी पूछ सकता है आपको एग्जाम में कि पीतल को कौन सा धातु बोला जाता है, डच धातु। डच धातु को कौन सा नाम दिया गया पीतल। तो आप याद रख सकते हैं पीतल मतलब पी तरल, तो सांभा तरल पिएगा यानी पानी पिएगा, सस्ता है इसलिए पीतल हो गया। कासा, कासा तीनों तरफ से कसा हुआ है, एक तरफ से रास्ता है, इसका मतलब सांबा का तीनों तरफ से कसा हुआ, ताम, तांबा हो गया और टीन हो गया। अब चलते स्टेनलेस स्टील। तो स्टेनलेस स्टील को याद करने के लिए पहले स्टील को याद करते हैं, उसके बाद स्टेनलेस स्टील पर चलते हैं। तो स्टील को कैसे याद रखेंगे आप? तो स्टील, स्टील में लोहा और कार्बन, ये चीज़ को याद रखना है कि स्टील जैसे ग्रिल उरिल बनता है या कोई भी चीज़ बनता है तो स्टील का बनता है, उसमें लोहा तो होगा ही, बिना लोहा का तो बनेगा नहीं। जैसे कोई ग्रिल गेट बनता है तो स्टील का बनाता है, रेलिंग बनाता है, छत का रेलिंग बनाता है तो स्टील का बनाता है, तो उसमें बिना लोहा का होगा ही, लोहा नहीं होगा तो फिर वो मजबूत ही नहीं होगा। लोहा और कार्बन से बना होता है। किससे बना होता है? लोहा और कार्बन से बना होता है। तो लोहा जिसमें लगेगा तो उसमें क्या जंक भी, भी तो लगेगा, तो लोहा रहेगा तो क्या होगा, उसमें जंक लगेगा। तो अब देखिए याद रख सकते हैं कि स्टील को किससे, लोहा और कार्बन, एक चीज़ याद हो गया, स्टील में क्या है, लोहा तो होगा ही और कार्बन होता है, ये दो चीज़ याद रखेंगे। अब आप गए हैं मार्केट, मार्केट गए हैं और स्टील खरीदने के लिए गए हैं, तो आप बोले कि स्टील हमको दे दीजिए, तो आप जानते हैं कि लोहा और कार्बन इसमें मिला हुआ है, लेकिन दुकानदार बोला कि आप लीजिए स्टील नहीं लीजिए, आप स्टेनलेस स्टील लीजिए। स्टेनलेस स्टील लीजिए, क्यों लीजिए? क्योंकि इसमें लोहा, निकेल को निकल याद रखिएगा, निकेल, निकेल मतलब होता है, निकेल मतलब निकल, निकाल देना, निकेल मतलब याद रखेंगे निकाल देना, निकेल मतलब क्या होगा, निकाल देना याद रखेंगे। टीन मतलब तीन, तांबा मतलब सांबा। तो स्टेनलेस स्टील को आप कैसे याद रखेंगे? दुकानदार आपको बोला कि स्टेनलेस स्टील लीजिए, स्टील नहीं लीजिए क्योंकि लोहा और कार्बन लगा हुआ इसमें जंग लगेगा, तो स्टेनलेस स्टील आप लीजिए। तो स्टेनलेस स्टील से हम क्या किए हैं, स्टेनलेस स्टील बहुत ही अच्छा है, इसमें जंग आपको नहीं लगेगा क्योंकि लोहा इससे हम निकाल दिए हैं, लोहा और निकेल, तो लोहा और निकेल को हम इससे निकाल दिए हैं और सिर्फ दिए हैं क्रोमियम दिए हैं, इसमें सिर्फ एक ही धातु हम क्रोमियम दिए हैं, तो इसलिए स्टेनलेस स्टील आपके लिए बहुत ही बेहतर होगा। तो आप याद रख सकते हैं कि स्टील में लोहा और कार्बन है, लेकिन दुकानदार हमको क्या बोला कि लोहा इससे निकाल दिए हैं, लोहा निकेल, निकेल मतलब निकाल दिए हैं, सिर्फ इसको इसमें क्रोमियम है। तो आप याद रख सकते हैं स्टेनलेस स्टील में क्या क्या हो गया, लोहा, निकेल और क्रोमियम, लोहा, निकेल और क्रोमियम। तो चलते आगे बढ़ते हैं, ऊपर से फिर से एक बार आते हैं, पीतल, पीतल पी तरल, तो पी मतलब पिएगा, कौन पिएगा, सांबा पिएगा, तांबा पिएगा, कैसा पानी पिएगा, सस्ता पानी पिएगा। कासा, कासा मतलब सांबा का तीनों तरह से कसा हुआ है, कोई तरफ से हमला नहीं हो सकता है। तो सांबा का तीनों तरह से कसा हुआ टीन हो गया, ती, तीनों तरफ से टीन हो गया, कोई दिक्कत नहीं। स्टेनलेस स्टील, तो स्टेनलेस स्टील को याद रखने के लिए पहले किसको याद रखेंगे? स्टील को। स्टील में क्या है? लोहा और कार्बन है। लेकिन दुकानदार बोला कि आप लीजिए हमसे स्टेनलेस स्टील लीजिए, क्योंकि लोहा इससे निकाल दिए, लोहा और निकेल, निकेल मतलब निकाल दिए हैं, सिर्फ क्रोमियम से बना है। तो आप याद रख सकते हैं स्टेनलेस स्टील हो गया, लोहा, निकेल और क्रोमियम, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। अब चलते हैं डच धातु। अभी तुरंत ऊपर हम बता चुके थे, पीतल बोलिए या फिर डच धातु बोलिए, दोनों एक ही चीज़ है। तो पीतल याद हो गया तो डच धातु भी आपको याद हो जाना चाहिए। पीतल और डच धातु आपका दोनों एक ही चीज़ है, तांबा और जस्ता, तांबा और जस्ता, कोई दिक्कत नहीं। पीतल और डच धातु दोनों एक ही चीज़ है, आपको पीतल याद होने से डच धातु याद हो जाएगा। अब चलते आगे, बेल धातु। बेल धातु बोलिए या कांसा बोलिए, दोनों एक ही चीज़ है। बेल धातु, बेल धातु बोलिए या फिर कांसा बोलिए, दोनों एक ही चीज़ है। या इसका दूसरा नाम है घंटा धातु, घंटा धातु भी बोल सकते हैं। बेल मतलब घंटी होता है तो घंटा धातु भी बोल सकते हैं। बेल धातु हो गया या कांसा इसको बोलिए, देखिए दोनों एक ही चीज़ है। ये बना हुआ तांबा और टीन से, तांबा और टीन से, कोई दिक्कत नहीं है। कांसा याद हो गया तो बेल धातु भी याद हो गया, या नहीं तो यहाँ पर क्या कर सकते हैं, बेल धातु। सांभा बोलता है कि तीनों तरफ से मेरा सैनिक बैठा हुआ है, यानी कसा हुआ है, एक तरफ से मेरा रास्ता है, अगर किसी और से कोई आदमी हमला करेगा हम पर तो बेल बज जाएगा, घंटी बज जाएगा, घंटी बज जाएगा और हमको पता चल जाएगा तीनों तरफ से मेरा घंटी लगा हुआ, बेल लगा हुआ है। तो इसको कैसे याद रखें, बेल धातु को तीनों तरफ से, यानी टीन। कौन बोलता है? सांभा बोलता है, यानी तांबा बोलता है। तांबा बोला तीनों तरफ से मेरा बेल लगा हुआ, घंटी लगा हुआ है कि कोई आदमी आए हमला करे हम पर तो हमको तुरंत पता चल जाएगा, घंटी बजने लगेगा। तो तीनों तरफ से टीन हो गया और तांबा हो गया, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़ते हैं, गन मेटल। तो गन मेटल में क्या है? तांबा, टीन और जस्ता। गन मेटल को कैसे आप याद रखेंगे? गन, गन मतलब बंदूक होता है, तो बंदूक चाहिए सांबा को चाहिए, सांबा मतलब तांबा को चाहिए, बंदूक चाहिए। कितना चाहिए? तीन बंदूक चाहिए। कैसा बंदूक चाहिए? तीन बंदूक चाहिए। और कैसा बंदूक चाहिए? सस्ता बंदूक चाहिए। तो गन मेटल में आप क्या याद रख सकते? बंदूक चाहिए, किसको चाहिए? सांबा को, सांबा मतलब तांबा को चाहिए। कितना बंदूक चाहिए? तीन बंदूक चाहिए, तीन बंदूक हो गया। और कैसा बंदूक चाहिए? सस्ता, तो सस्ता हो गया तांबा, टीन, जस्ता, कोई दिक्कत नहीं है। तांबा, तांबा, टीन, जस्ता, अब याद रख सकते हैं गन मेटल को, कोई दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं German silver, German silver, silver और ये भी चाहिए सांभा को ही चाहिए, क्योंकि सांभा पर कहानी बन रहा है। तो सांभा को चाहिए मतलब तांबा को चाहिए, जर्मन सिल्वर, जर्मन सिल्वर चाहिए इसको, जर्मन यानी कि जर्मन, जर्मनी का सोना चाहिए। तो जर्मनी का सोना चाहिए, सांभा को चाहिए तो जनवरी, जर्मनी तो जाना पड़ेगा। जर्मनी जर्मनी नहीं जाएगा तो कहाँ से वहाँ से ले आए, सिल्वर तो लाने के लिए जाना पड़ेगा उसको। तो सांभा हो गया एक, जाना पड़ेगा, जाना पड़ेगा मतलब कि निकलना पड़ेगा घर से, घर से निकलना पड़ेगा तब ना जर्मनी पहुंचेगा। निकलना मतलब निकेल, निकेल हो गया। और क्यों जा रहा है वहाँ, जर्मनी क्यों जा रहा है, इंडिया में क्यों नहीं खरीद रहा है? क्योंकि जर्मनी में सस्ता है। जर्मनी में क्या है, सस्ता है। तो आप याद रख सकते हैं जर्मन सिल्वर। तो सांभा जर्मन सिल्वर लेना चाह रहा है, क्यों लेना चाह रहा है, कहाँ से, जर्मनी से लेना चाह रहा है। तो सांभा हो गया, तांबा हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। और जर्मनी से लेना चाह रहा है तो जर्मनी जाने के लिए निकलना पड़ेगा, घर से निकल गया। उसके बाद क्यों लेना जा, लेने जा रहा है, क्योंकि सस्ता सोना है। तो आप याद रख सकते हैं कि तांबा, निकेल और जस्ता आपका आंसर हो गया। आगे बढ़ते हैं, टाका। टाका को कैसे याद रखेंगे आप? टाका में क्या आपका है, टीन और सीसा। टाका, जैसे आप याद रखिए कि टाका, किसी का पैर कट गया, पैर कट गया तो उसमें क्या करता है, टाका, डॉक्टर टाका मारता है। डॉक्टर टाका मारता है तो टाका मारता है तो इसमें तीन का प्रयोग हम किए, तो तीन का प्रयोग किया, इसका मतलब तीन टाका मारता है। किसी का पैर कट गया, किसी का पैर कट गया है तो उसमें डॉक्टर टाका मारेगा। कितना टाका मारेगा, तीन टाका मारेगा। तीन टाका मारा, कोई दिक्कत नहीं है। और किससे पैर कटा, शीशा से कट गया, शीशा से कट गया तो टाका तीन टाका मारा और शीशा से पैर कटने के कारण तीन टाका उसको लगा, कोई दिक्कत नहीं है। किसको लग रहा है, सांबे को लग रहा है या नहीं, ऐसे याद रखिए, तीन टाका लगा और शीशा शीशा से कटने से तीन टाका लग गया, आपका आंसर हो गया तीन, तीन, तीन से तीन और शीशा से कट गया टाका, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़ते हैं, मोनल, मोनल मेटल। तो मोनल मेटल क्या हो गया आपका, मोनल मेटल आपका हो गया तांबा, लोहा और निकेल। तो इसको कैसे याद रखेंगे कि सांभा जो है क्या करता था कि सांभा फिल्म देखे होंगे शोले में, तो हीरोइन को, हीरोइन को क्या करता है, पकड़ के उठा के लेके चला जाता है। तो उठा के लेके चला जाता है हीरोइन को, सांभा उठा के लेके चला जाता है। तो उसको कैसे याद रखें, मोनल, मोनल याद रखिए कि हीरोइन का नाम है, कोई दिक्कत नहीं है। सांभा, सांभा गया और उसको लोहा के ग्रिल से निकाल लिया, यानी लोहा में था मोनल, लोहा की ग्रिल के अंदर था मोनल।
मोनल था और लोहा के ग्रिल के अंदर से सांभा निकाल लिया और लेके चला गया, लेके चला गया। इस तरह से आप याद रखेंगे तो आपको याद हो जाएगा तुरंत। तो मोनल नाम की कोई हीरोइन है, सांभा गया और लोहा के ग्रिल से उसको निकाला और लेके भाग गया। तो मोनल नाम का लड़की कोई हो गया, सांभा गया, लोहा के ग्रिल से निकाला और लेके चला गया। तो आपको आराम से याद हो जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद मुद्रा धातु आपका है। मुद्रा धातु को आप कैसे याद रखेंगे? मुद्रा, मुद्रा मतलब तो रुपया पैसा। तो सांभा जब है कि चोरी करने के लिए जाता है तो क्या करता है? सांभा तो होगा ही, तांबा हो गया, तांबा हो गया और मुद्रा किसी के घर से लेके भागा। तो कितने मुद्रा लेके भागा? तीन मुद्रा लेके भागा, तीन मुद्रा लेके भागा और फरार हो गया। जैसे सांभा गया और तीन मुद्रा उसको मिला, तीन मुद्रा मिला और लेके फरार हो गया। तो आप याद रख सकते हैं कि मुद्रा धातु को तांबा, सांभा, तीन मुद्रा, टीन लेके फरार होना मतलब फास्फोरस लेके फरार हो गया, यानी फास्फोरस हो गया। आपको याद हो जाएगा, हो जाएगा इससे कि तांबा, ये मुद्रा धातु सांभा तीन लिया, तीन मुद्रा लिया और फरार हो गया, फास्फोरस हो गया। आगे बढ़ते हैं, कृत्रिम सोना। तो कृत्रिम सोना को आप कैसे याद रखेंगे? कृत्रिम सोना आपका हो जाएगा क्या? देखिए, कृत्रिम सोना सांभा, सांभा ही लिया, सांभा ही लिया और किसके लिए लिया? सांभा की पत्नी तो होगा ना, सांभा की पत्नी कोई एलुमिना, एलुमिना मतलब मीना याद रख लीजिए, मीना उसकी पत्नी का नाम, एलुमिना में मीना आ रहा है, मीना उसकी पत्नी का नाम है। उसकी पत्नी बोला कि हमको सोना लाइए, कृत्रिम सोना लाइए। तो कृत्रिम सोना सांभा लाया और मीना को दे दिया, यानी एलुमिना हो गया। तो कृत्रिम सोना में कौन कौन हो गया? सांभा लाया, किसके लिए? मीना के लिए लाया, मीना मतलब एलुमिना, एलुमिना के लिए लाया। तो आपका आंसर हो गया सांभा मतलब तांबा और एलुमिना। कृत्रिम सोना किसके लिए लाया है? अपनी पत्नी मीना के लिए लाया, इसलिए एलुमिना हो गया। और कौन लाया? सांभा लाया, सांभा मतलब तांबा हो गया, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। आगे बढ़ता, सोल्डर। सोल्डर मतलब सोल्डिंग करने वाला मशीन आपको जानते हैं। सोल्डिंग करना है तो तीन जगह सोल्डिंग करना है, टाका भी लगेगा, कितना टाका लगेगा? तीन टाका लगेगा। सोल्डर भी तीन जगह सोल्डिंग करना है, तीन तो एक क्लियर हो गया, अब तीन जगह हो गया तो लेड, लेड मतलब क्या हो? सीसा।
लेड मतलब सीसा होता है जिसका पीबी होता है। तो आप याद रख सकते हैं, सोल्डर करना है, तीन जगह सोल्डिंग करना है और तीन जगह सोल्डिंग करना है और एक चीज़ हो गया लेड, लेड लेके जाना है। सोल्डिंग करवा, सोल्डिंग हो गया तीन जगह, तो क्या करेंगे, उसको लेके चले जाएंगे। सोल्डिंग करवाने के लिए हमको जाना है कितने जगह, तीन जगह। और लेड, लेड मतलब ले जाना है, किसी चीज़ को सोल्डिंग करवाना है, कितने जगह करवाना है, तीन जगह करवाना है। और तीन जगह करवाने के लिए क्या करना पड़ेगा, लेके जाना पड़ेगा, लेके जाना पड़ेगा मतलब लेड हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, डिरोलोमिन, इसको कैसे याद रखेंगे, डिरोलोमिन। तो आप इसको याद रखने के लिए देखिए, अब पहले सांभा ने क्या किया, अपनी पत्नी को कृत्रिम सोना दिया, तो कृत्रिम सोना दिया तो सांभा हो गया, लाया अपनी पत्नी के लिए एलोमीना। तो अब उसकी पत्नी बोला कि हमको डिरोलोमिन चाहिए, तो डिरोलोमिन चाहिए तो किसको बोला, सांभा को बोला, तांबा तो हो ही जाएगा। और कौन बोला, उसकी पत्नी एलोमीन, एल्यूमिनियम यानी मीना बोला। तो आप याद रख सकते हैं कि सांभा को बोला कि कृत्रिम सोना के बाद ड्रोलोमिन चाहिए हमको, तो ड्रोलोमिन किसको बोला, सांभा को बोला, सांभा मतलब तांबा को बोला। और कौन बोला, उसकी पत्नी मीना बोला, एलुमिना आपका आंसर होगा, एलुमिना या एल्यूमिनियम, कोई दिक्कत नहीं है, याद हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, roll gold, roll gold, roll gold, फिर उसकी पत्नी बोला कि रोल गोल्ड चाहिए, तो रोल गोल्ड चाहिए, तो रोल गोल्ड चाहिए तो रोल गोल्ड लाना पड़ेगा उसको। तो उसकी पत्नी बोला एलोमीना बोला, मीना बोला मतलब एलोमीना बोला, रोल गोल्ड चाहिए उसको, तो क्या करेगा, माथा पर लगाएगा, माथा मतलब कपार पर लगाएगा, कपार मतलब कॉपर यहाँ दिया है या ना कॉपर, तो कॉपर मतलब रोल गोल्ड क्या पहनता है, माथा में टीका पहनता है, कपार पर पहनता है। तो रोल गोल्ड क्या हो गया, एलोमीना, मीना पहनेगी, कहाँ पहनेगी, कपार पर, यानी कॉपर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। रोल गोल्ड कहाँ पहनेगी, कपार पर, कॉपर हो गया। आगे बढ़ते हैं, बड्स धातु, बड्स धातु में बहुत लंबा चीज़ है, लेकिन देखिए आपको तुरंत याद हो जाएगा। बड्स धातु को आप क्या कैसे याद रखेंगे, बड्स धातु मतलब बेस्ट धातु याद रखिए, बी ई एस टी, आपको तुरंत याद, बड्स धातु नहीं, बेस्ट, बेस्ट धातु, बेस्ट धातु याद रखिए। बी से बिस्मत, देखिए बी से बिस्मत आपका लिखा हुआ है, ई से पहले ई, इस ई का उच्चारण नहीं हो रहा, छोड़ देते, एस से सीसा, एस से सीसा हो गया, टी से टीन, टी से टीन हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अब ई से क्या हो गया, केडीमीन, केडियम, कैडमियम, तो कैडमियम को आप ई से कैडमियम, तो कैडमियम के ई डी, के ई डी होता है, तो ई से कैडमियम आपका उच्चारण हो जाएगा, क्योंकि पूरा उच्चारण नहीं हो रहा है, लेकिन ये ट्रिक है, आपको किसी न किसी तरह से पकड़ना पड़ेगा। तो बुड्स धातु, बड्स धातु को क्या याद रखेंगे, बेस्ट, बेस्ट धातु, बेस्ट धातु में सभी चीज़ का उच्चारण आपका हो जाता है बी ई एस टी।
बी से बिस्मथ, इसका उच्चारण नहीं हो रहा है, एस से सीसा, टी से तीन, ई से कैडमियम, केड, ई आ रहा है इसमें, कैडमियम आपको हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, नाइक्रोम, नाइक्रोम आपका देख लीजिए, nichrome, nichrome N I K R O M, कोई दिक्कत नहीं है। नाइक्रोम तो एन से निकेल, एन से निकेल है ये, आई से आयरन, आयरन मतलब लोहा होता है, K R, K R O, K R O मतलब क्या, क्रोमियम, के आर ओ मतलब क्रोमियम, और एम से मैग्नीज। आपका उच्चारण इसी रो, इसी से हो रहा है, नाइक्रोम, नाई, नाई मतलब निकेल, आई, आई मतलब आयरन, आयरन मतलब लोहा, क्रो, क्रो मतलब क्रोमियम, और मैग, मो मतलब मैग्नीज। तो आपका नाइक्रोम हो गया निकेल, लोहा, क्रोमियम और मैग्नीज, निकेल, लोहा, क्रोमियम और मैग्नीज, आपको आराम से याद हो गया होगा। अब एक है जंक रोधक, जंक रोधक और नाइक्रोम दोनों सेम चीज़ है, लेकिन एक चीज़ फर्क है कि इसमें कार्बन मैग्नीज की जगह कार्बन होता है, मैग्नीज नहीं होता है, इसके जगह कार्बन होता है। लोहा, क्रोमियम और निकेल, लोहा हो गया, क्रोमियम हो गया और निकेल भी हो गया, और बचा हुआ है कि कार्बन सिर्फ इसमें डाला जाता है, कार्बन इसमें डाला जाता है, जंक रोधक हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। आपको उम्मीद करते हैं याद हो गया होगा। एक बार ऊपर से फिर से स्पीड में आते हैं। पीतल, पी तरल, पी तरल मतलब सांभा पिएगा, तरल पिएगा, पानी पिएगा, क्यों पिएगा, सस्ता है। कांसा, तीनों तरफ से कसा हुआ है, तीनों तरफ से मतलब तीनों तरफ मतलब टीन, तीनों तरफ से कसा हुआ है, तीनों मतलब टीन हो गया। उसके बाद क्या, सांभा का एरिया, कोई देखिए तांबा और टीन हो गया। स्टेनलेस स्टील, स्टील का पहले याद करेंगे, लोहा और क्रोमियम हो गया, लोहा और क्रोमियम को आप याद रख सकते हैं, स्टील हो गया। लेकिन स्टेनलेस स्टील लेना है, लोहा और कार्बन हो गया, स्टेनलेस स्टील लेना है तो लोहा को निकाल दिया गया है, सिर्फ इसमें क्या है, क्रोमियम है, तो आपको याद आराम से हो जाएगा, लोहा, निकेल और क्रोमियम। अब उसके बाद डच धातु को हम क्या बोले हैं, तांबा और जस्ता डच धातु पीतल को बोलते हैं, तो पीतल याद होने से डच धातु याद हो गया। और घंटा धातु, घंटा धातु को कस, कांसा भी बोल सकते हैं, घंटा धातु को हम क्या बोल सकते हैं, कांसा, तो कांसा याद होगा तो बेल धातु या घंटा धातु याद हो जाएगा, पीतल याद होगा तो डच धातु याद हो जाएगा। गन मेटल, गन मेटल आपका क्या हो गया, गन लेना है, किसको लेना है, सांबा को लेना है, तांबा को लेना है, कितने गन लेना है, तीन गन लेना है, कैसा गन लेना है, सस्ता गन लेना है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको याद हो गया तांबा, टीन, जस्ता। आगे जर्मन सिल्वर, जर्मन सिल्वर चाहिए, किसको चाहिए, सांबा को चाहिए, तांबा को चाहिए। कैसा क्यों लेना चाह रहा है, क्योंकि सस्ता है, वहाँ जाना पड़ेगा ना, जर्मन से जर्मनी के लिए निकल गया, तो आप याद रख सकते हैं तांबा, जस्ता तथा निकेल। टाका, टाका कट गया, टाका लगेगा, कितने टाका लगेगा, तीन टाका लगेगा। कैसे कटा, शीशा से कटा, तो टीन और शीशा हो गया।
मोनल धातु, मोनल नाम की कोई हीरोइन है, उसको सांबा उठा के लाएगा, लोहा के ग्रिल से उठा के लाएगा और निकाल के लाएगा। तो आपको याद हो गया कि तांबा, लोहा और निकेल। मुद्रा धातु, मुद्रा मतलब पैसा लेगा, कौन लेगा? सांबा लेगा। कितना टाका लेगा, कितना मुद्रा? तीन। और लेके क्या हो जाएगा? फरार हो जाएगा, फास्फोरस हो गया। कृत्रिम सोना, उसकी वाइफ बोली, मीना बोली, एलुमिना बोली। कृत्रिम सोना लाने के लिए किसको बोला? सांबा मतलब तांबा, तांबा और एल्युमिनियम हो गया। सोल्डर, सोल्डर मतलब कितने जगह सोल्डिंग करना है? तीन जगह, तीन जगह सोल्डिंग करना, तीन जगह मतलब टीन हो गया। और लेके जाना पड़ेगा, लेड हो गया। डिरोलमीन हो गया, तो डिरोलमीन भी चाहिए उसकी वाइफ को, एलुमिना को चाहिए, किसको बोलेगा? तांबा को बोलेगा, यानी सांबा को बोलेगा। रोल गोल्ड चाहिए तो रोल गोल्ड चाहिए तो किसको चाहिए? उसकी वाइफ को चाहिए, एलुमिना को चाहिए, और कपार पर लगाएगा, कॉपर हो गया। बट्स धातु मतलब बेस्ट धातु हम बता चुके हैं, बेस्ट का उच्चारण हो रहा है। Bismuth, B E S T, B E S T, bismuth, सीसा और टीन, इसे कैडमियम। आगे बढ़ते हैं, नाइक्रोम, नाइक्रोम का पूरा उच्चारण है निकेल, लोहा, क्रोमियम और जंग रोधक का तो आप देख ही लिए, तो कोई दिक्कत नहीं। उम्मीद करते हैं कि आपको याद हो गया होगा। और जो नए इस चैनल पर है, आपको अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, अपने मित्रों में बांटिए इसको। और जो सब्सक्राइब चैनल को नहीं किए हैं, कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और उसके बाद नेक्स्ट आगे हम वीडियो में मिलते हैं। बस आज इतना ही।